हेलो फ्रेंड्स, चलें आज हम gujhiya बनाते हैं। तो सबसे पहले हम फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। करीब 50 ग्राम सूजी लेकर उसे हम लो फ्लेम पर ड्राई रोस्ट कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। लीजिए, ये ड्राई रोस्ट हो गई है, इसे एक बाउल में शिफ्ट कर देंगे और सेम कढ़ाई में हम थोड़ा सा देसी घी लेंगे और उनमें हम ड्राई फ्रूट्स को भी फ्राई कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करने से ना उनका टेस्ट बढ़ जाता है। यहाँ पर मैंने ये थोड़े से काजू लेकर फ्राई किए हैं और सेम बाउल में इसको भी निकाल लेंगे। ड्राई फ्रूट्स ना आप अपनी पसंद के हिसाब से या फिर जो आपके घर अवेलेबल हो उन्हीं का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब ना थोड़े से बादाम ये मैंने कट कर लिए थे, इनको भी हम गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। चलिए इसको भी निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से ना आप पहले से कुछ तैयारी कर लें। और ये नारियल बूरा है जो कि मैंने फ्राई नहीं किया है, बहुत जल्दी जल जाता है। साथ ही में हमने चार से पाँच elaichi का पाउडर बना लिया है और kesar का भी इस्तेमाल किया है। यहाँ मेरे पास ये 250 ग्राम मावा है जिसको हम सेम कढ़ाई में ये घी बाकी है इसी में हम फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को लो ही रखना है और इसको गोल्डन होने तक हमने फ्राई करना है। कंटिन्यूसली इसको चलाते रहें और इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए, इस तरीके से आप प्रेस करते रहें। थोड़ा सा घी इस वक्त पर और डालेंगे हम। देखिए मावा ने ना कढ़ाई को छोड़ना शुरू कर दिया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो इस आ, हमने जो ये मिक्स किया था ना सब ड्राई फ्रूट्स वगैरह, उसको भी इसमें ऐड कर देंगे और गैस ऑफ कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आ, अभी तक हमने शक्कर का इस्तेमाल नहीं किया है, वो इसलिए कि इस मिश्रण को हम ठंडा होने देंगे तभी हम शक्कर ऐड करेंगे। ये मैंने शुगर लेकर ग्राइंड कर ली थी और ठंडा होने पर ही ऐड की है। अगर आप गर्म में ही ऐड कर देंगे तो ये अपना पानी छोड़ेगी और आपका मावा ढीला हो जाएगा। तो मैं अभी वॉइस ओवर कर रही हूँ तो मुझे इस वक्त पता चला कि मैंने किशमिश तो डाली ही नहीं थी। इस तरीके से आप बाइंड करके देख सकते हैं। वैसे अब तो gujhiya ख़त्म भी हो गई और मुझे वॉइस ओवर भी पता चल रहा है कि मैंने किशमिश का इस्तेमाल नहीं किया, भूल गई। चलिए इसको एक बाउल में शिफ्ट कर लेते हैं और अच्छे से ठंडा होने देते हैं।
बहुत ही अच्छी महक आ रही है आ, मावा की आ, और जो हमने इसमें इलायची पाउडर डाला है ना उसकी। जब तक ये अच्छे से ठंडा होता है तब तक हम क्या करेंगे, हम डो लगा लेंगे। यहाँ पर हमने हाफ के जी maida लिया है, उसमें करीब 100 ग्राम हम देसी घी डालकर उसको मोयन देंगे। पहले घी को अच्छे तरीके से आपने पूरे maida में लगा देना है। थोड़ा सा घी और लिया है हमने, मोयन अच्छे से देना ताकि आपकी gujhiya क्रिस्पी बने। इस तरीके से ना आप मुट्ठी बना के देख लीजिए, मुट्ठी बन जाए तो इसका मतलब आपका मोयन परफेक्ट लगा है। तो देखिए छोटे से बाउल में हमने पानी लिया है, वो भी हम थोड़ा-थोड़ा डालकर बाइंड करते जाएंगे, एक साथ हमें पानी नहीं डालना है। तो देखिए बस इतना सा बाउल हमने पानी लिया है और नहीं लेंगे, इसी से बाइंड करने की कोशिश करेंगे। डो हमें टाइट ही लगाना है। तो लीजिए डो लगकर तैयार हो गया है। इसको पाँच से दस मिनट रेस्ट करने देते हैं। इधर पाँच से दस मिनट बाद हम क्या करेंगे, एक बार फिर से इसको मस लेंगे और इसकी छोटी-छोटी लोई, नींबू के आकार की लोई लेनी है, उसको लेकर हम इसको बेल लेंगे। थोड़ा सा हम चकला को भी ग्रीस कर लेते हैं। तो बस हमें इतनी सी बस इसकी चपाती बनानी है जितना हमारा मोल्ड है। ये हमारे पास gujhiya का मोल्ड है, उसको ब्रश से हम ग्रीस कर लेंगे और देखिए उस पर ये चपाती रख कर जो हमने फिलिंग बनाई थी ना, वो इसमें हम फिल कर देंगे। तो इसके किनारों पर ना हम इस तरीके से पानी लगा देंगे ताकि अच्छे से चिपक जाएं। अब इसको हम प्रेस करेंगे और ये बाकी का जो maida है ना एक्स्ट्रा, हम इसको हटा देंगे। लीजिए देखिए कितनी अच्छी gujhiya बनकर तैयार हुई है, कितना अच्छा शेप आया है। अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई में घी लेंगे। हमने टोटली gujhiya बनाने में देसी घी का ही इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो तेल में भी तल सकते हैं या फिर हाफ ऑयल हाफ घी भी ले सकते हैं।
तो इसको एक बार तो अच्छे से गर्म होने देंगे, उसके बाद इसका फ्लेम लो कर देंगे। फिर हमने जो gujhiya तैयार की थी, एक साथ आप चार से पाँच ही तलें, ज़्यादा मत भरें, वरना ये खुल सकती हैं और फिर सारी gujhiya आपकी ख़राब हो जाएंगी। तो एक बार में मैंने चार चार के बैच में तल ली। ये बहुत टाइम लेती हैं, बहुत पेशेंस के साथ बनाना पड़ता है और लो फ्लेम पे ही इसका रिज़ल्ट अच्छा आएगा। तो देखिए कलर भी इसका गोल्डन होने आया। पता है घर पर बनाकर खाने का ना मज़ा ही कुछ और है। बाज़ार में तो ज़्यादातर चाशनी वाली आती है जो कि बहुत ज़्यादा मीठी हो जाती है। घर पे आप अपने हिसाब से मीठा कम ज़्यादा जो भी जैसे भी खाना हो पूरी शुद्धता से बना सकते हैं। लीजिए अब इसको निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से निकाल लेते हैं और जो भी इसका एक्स्ट्रा घी होगा वो भी निकल जाएगा। देखिए मैंने अकेले ने इतनी सारी gujhiya बनाई, तो चलिए सर्व करते हैं। तो भाई मीठा खाने के लिए किसी।